मध्य प्रदेश के दतिया जिले में सिंध नदी के पानी के बहाव से रतनगढ़ माता मंदिर के नीचे बना मजबूत पुल मंगलवार को तिनके की तरह ढह गया। यह नज़ारा वहां मौजूद एक शख्स ने अपने मोबाइल में कैद कर लिया। वीडियो में दिख रहा है कि बढ़ते पानी के दबाव से पुल का एक हिस्सा टूटकर नदी में ऐसे समाहित हो गया जैसे पेड़ से पत्ते टूटकर गिरते हैं। दरअसल लगातार बारिश की वजह से पूरे ग्वालियर चंबल अंचल की नदियां उफान पर हैं। इलाके के सभी डैम भर चुके हैं। शिवपुरी डैम से छोड़े गए पानी की वजह से दतिया में सिंध नदी भी उफान पर है। इसी सिंध नदी पर रतनगढ़ माता मंदिर के नीचे पुल बना हुआ था। नदी में पानी का बहाव इतना तेज था कि पुल इसका दबाव सहन नहीं कर सका और तिनके की तरह ढह गया। इस पुल के ढहने की तस्वीर वहां मौजूद कुछ लोगों ने अपने मोबाइल में भी कैद कर ली। सिंध नदी का पानी किनारे पर बसे गांवों में घुस गया है। नदी का जल स्तर बढ़ने से इंदरगढ़ क्षेत्र के रूर और कुलहत गांवों के बीच संपर्क टूट गया है। कई अन्य गांव भी एक दूसरे से कट गए हैं। मंगलवार को लमकना टापू क्षेत्र में डारों और पानी भरने से कई लोग इसमें फंस गए हैं। भारी बारिश ने दतिया के साथ पूरे चंबल क्षेत्र में तबाही मचाई है। सबसे ज़्यादा प्रभावित शिवपुरी और श्योपुर जिले हैं। इन दोनों जिलों के 200 से ज़्यादा गांव जलमग्न हैं। कई जगह पर सड़क और रेलवे ट्रैक पर पानी भर गया है। इसके अलावा ग्वालियर में भी हालात खराब हैं। ग्वालियर जिले में आगरा मुंबई हाईवे पर पानी आने से आवागमन रोक दिया गया है। इलाके में राहत और बचाव कार्यों में स्थानीय प्रशासन के साथ एसडीआरएफ, एनडीआरएफ और सेना के हेलीकॉप्टर को लगाया गया है। लोगों को बोट से सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है।